आप सभी का स्वागत है हमारे नई वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPAG 172 के प्रीवियस ईयर के Question Paper को करेंगे और आज मैं इस वीडियो में लास्ट फाइव ईयर के कितने लास्ट फाइव ईयर के प्रीवियस ईयर के Question Paper को मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। जो आज का हमारा सब्जेक्ट कोड है BPAG 172। मैं इसमें लास्ट पाँच साल के प्रीवियस ईयर के Question Paper को दिखाऊंगा। तो ये जून 2023 का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिएगा BPAG 172 शासन मुद्दे और चुनौतियां, ठीक है। आपका जो एग्जाम होगा सौ नंबर का पेपर होगा। कितने नंबर का एग्जाम होगा? हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा और हंड्रेड में से यानी सौ में से आपको पैंतीस नंबर पासिंग रहेगा। कितना नंबर पासिंग? सौ पैंतीस नंबर। और आपका जो एग्जाम होगा इसका ना BPAG 172, ये तीन घंटे का पेपर होगा। इसकी टाइमिंग कितनी रहेगी? थ्री आवर्स रहेगी, ठीक है। नोट्स में देखिएगा इसमें क्या करना, आपको पांच क्वेश्चन लिखने हैं। टोटल देखिएगा आठ क्वेश्चन आता है एग्जाम में, आठ में से आपको पांच क्वेश्चन लिखने हैं और चार सौ वर्ड लिमिट है, यानी ये क्वेश्चन को चार सौ शब्दों में लिखना है। कहने का मतलब यानी चार पेज तो लिखना ही पड़ेगा एग्जाम में, यानी एक क्वेश्चन चार पेज का लिखना पड़ेगा। और इसमें दो भाग दिए गए, दो भाग है, भाग एक में चार क्वेश्चन है और भाग दो में चार क्वेश्चन है। एक में से दो क्वेश्चन करना, एक में से तीन करना। चाहे भाग एक में से दो क्वेश्चन कर दो, चाहे भाग दो में एक में से तीन कर दो, यानी एक में से दो करना, एक में से तीन करना। और सभी जो क्वेश्चन है बीस बीस नंबर के रहने वाले, यानी बीस बीस नंबर के हमको पांच क्वेश्चन करने हैं और दो भाग दिए गए हैं। हर भाग में से दो क्वेश्चन करना कम से कम, यानी एक में से दो होगा, एक में से तीन, किसी में से दो लिख दो, किसी में से तीन, किसी भाग में से। ये नोट्स पढ़ना बड़ा बड़ा जरूरी रहता है और जब एग्जाम हो एक बार नोट्स को जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आप सारे क्वेश्चन को करो, जितने मैं क्वेश्चन बता देता रहा हूं इनको सारे लिख लो, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पांच साल का अगर आप अच्छे से कर लेते हो ना, चार पांच साल का, तो आपका बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी। आप देखिएगा क्वेश्चन क्या देखिएगा, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, शासन के संचालन में राजनैतिक और प्रशासनिक कार्य पालिका की भूमिका बताओ। यानी जो शासन का संचालन हो, जो शासन का संचालन होता है उसमें राजनीतिक और प्रशासनिक जो कार्यपालिका उसकी भूमिका बताना है। बीस नंबर का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शासन के उपागम के माध्यम से लोकतंत्र को मजबूत करने के तरीके बताना। क्या बताना है? शासन के उपायों के माध्यम से लोकतंत्र को मजबूत करने के तरीके का वर्णन करना है। बीस नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा क्या है, शासन में हितधारकों की भागीदारी कई रूप लेती है, इस कथन को उचित उदाहरणों के सहित विस्तृत विवरण कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, भारत में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी की पहलों का वर्णन कीजिए। यानी भारत में जो सूचना और पर्दा सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी है उसकी पहल बतानी है। बीस नंबर का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, कारपोरेट कोर कॉरपोरेट शासन का अर्थ, महत्व और सिद्धांत को बताना है। यानी कॉरपोरेट शासन क्या होता है, इसका अर्थ बताना है, इसका महत्व बताना है, इसका सिद्धांत, यानी तीनों चीजें बतानी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सतत मानव विकास पर एक टिप्पणी लिखना है। क्या लिखना है? जो सतत मानव विकास है आपको ये बताना है, इसको बताना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, विकेंद्रीयकरण तथा स्थानीय शासन के आयामों की व्याख्या करनी है। यानी विकेंद्रीयकरण क्या होता है और स्थानीय शासन क्या होता है, इसके आयामों की क्या करनी है आपको व्याख्या करनी है। ये भी बीस नंबर का क्वेश्चन है। और आठवां क्वेश्चन जो हमारा देखा, कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व की प्रासंगिकता को उजागर कीजिए। क्या है कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व, क्या इसकी प्रासंगिकता को उजागर करना है, ये भी बीस नंबर का क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट Question Paper देखिएगा, ये भी क्या है, BPAG 172, ठीक है। अगर आप देखेंगे दिसंबर 2022 का Question Paper, कब का है ये, दिसंबर 22 वाला Question Paper देखिएगा। BPAG 172 शासन मुद्दे और चुनौतियाँ, 100 नंबर का एग्जाम होगा, तीन घंटे का पेपर होगा। नोट्स में मैंने जो बताया वही चीजें लिखी हुई है, पांच क्वेश्चन करना है आप सबको, ठीक है। 400 वर्ड लिमिट लिखनी, 400 शब्दों में। आप क्वेश्चन देखिएगा, पहला क्वेश्चन क्या है, वैश्वीकरण और नागरिक समाज के बीच संबंध, यानी जो वैश्वीकरण है और जो नागरिक समाज है उसके बीच क्या संबंध है आपको बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शासन में गैर राज्यकर्ता की भूमिका, यानी शासन में नॉन स्टेट एक्टर हम इसको बोलते हैं, इसकी भूमिका बताना। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला दूसरा क्वेश्चन, यानी शासन में गैर राज्यकर्ता, कई बार आता शासन में राज्यकर्ता की भूमिका और शासन में गैर राज्यकर्ता की भूमिका, इनकी मैं सब क्लास करवाने वाला हूं, आपको देखने को जरूर मिलेगी। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, हम विकास को विभिन्न दृष्टिकोणों के माध्यम से देख सकते हैं, विस्तृत वर्णन कीजिए, यानी हम विकास को किन किन तरीकों से देख सकते हैं हमें बताना है। बीस नंबर का क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, समकालीन समय में मीडिया शासन में एक प्रासंगिक भूमिका निभाती टिप्पणी, यानी आज का जो समय है भैया देखो, आज हमारा जो शासन है, जो गवर्नेंस है, शासन जो चलता शासन प्रशासन, उसमें मीडिया की भूमिका क्या है, किसका, मीडिया की भूमिका हमको बतानी है, मीडिया की भूमिका, मीडिया शासन को बताना है, बीस नंबर का क्वेश्चन। अगला देखिएगा भाग दो में क्या पांचवा क्वेश्चन, भारत में पंचायती राज व्यवस्थाओं को मूल्यांकन कीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पंचायती राज आने की संभावना रहती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सहभागी संस्थाओं की स्थापना का विकास के एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए, यानी सहभागी संस्थाओं की जो विकास एजेंडा है, विकास के एजेंडे को बढ़ाने के लिए आ, के लिए आ, क्या तकनीकी क्या चीजें हैं बताना, उसका वर्णन करना, बीस नंबर का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सतत मानव विकास की विशेषताओं की व्याख्या, यानी सतत जो मानव विकास है उसकी आपको क्या बतानी, उसकी विशेषता बतानी है, क्या बतानी है, उसकी विशेषताओं की व्याख्या करनी है, ठीक है। और आठवां क्वेश्चन हमारा क्या देखिएगा, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी शासन पर एक क्या करनी है आपको, टिप्पणी लिखनी है, और कितने नंबर की है, ये बीस नंबर की। अगर आप देखेंगे टोटल कितने, दो Question Paper मैंने आपको बता दिए। चलिए अगला Question Paper देख लेते हैं। तो देखिएगा BPAG 172, ठीक है, ये जून 2022 का Question Paper. कब का Question Paper है? ये जून 2022 का Question Paper देखेगा। BPAG 172 शासन मुद्दे और चुनौतियाँ, 100 नंबर का पेपर होगा, 3 घंटे का आपका पेपर होता है, ठीक है, और आपको 5 क्वेश्चन करने हैं, 400 वर्ड लिमिट रहेगी। तो आप क्वेश्चन देखिएगा, पहला क्वेश्चन हमारा क्या, भाग एक में देखिए, पहला क्वेश्चन शासन की अवधारणा और उसके प्रकार बताओ, यानी शासन की अवधारणा क्या होती है और शासन कितने प्रकार का होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उपयुक्त उदाहरण देते हुए शासन में हितधारकों की भागीदारी, यानी शासन में जो हितधारक होते हैं वो उसको बताना, 20 नंबर का है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, विकास की अवधारणा और सिद्धांत बताओ, एक चैप्टर आता विकास वाला ना, उसी में से आया हुआ है, 20 नंबर का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, चौथे क्वेश्चन में आपको टिप्पणी लिखनी है, ठीक है, जो लिखनी है 10-10 नंबर का है। जैसे का है शासकीय संकेतक क्या होते हैं और खा क्या है सत्राब्दी विकास तथा सतत विकास के लक्ष्य। जैसे अगर आपको चौथा क्वेश्चन एग्जाम में लिख रहे हो ना, तो आपको का और खा दोनों लिखना पड़ेगा, क्योंकि 20 नंबर में का लिखोगे तो 10 नंबर के लिए, खा लिखोगे 10 के लिए, तो दोनों लिखना पड़ेगा अगर आप चौथा क्वेश्चन लिखते हैं। नहीं चौथा क्वेश्चन लिखोगे और का लिख दिया, का आता ऐसा नहीं चलेगा, आपको दोनों लिखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भाग दो में देखिएगा क्या है। पांचवा क्वेश्चन क्या है, भारत में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के प्रयास पर टिप्पणी, क्वेश्चन रिपीट हो गया है। अगला क्वेश्चन, पंचायती राज व्यवस्था आ गई ना, पंचायती राज व्यवस्थाओं की कार्य प्रणाली मूल्यांकन कीजिए तथा उनकी कार्य प्रणाली को सुधारने के तरीके बताना है। तो पंचायती राज व्यवस्था वाले से आया कि ये 20 नंबर का क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो वही बोलता हूँ क्वेश्चन बहुत सारे रिपीट होता है, आप इतना करके जाएंगे तो आपको बहुत मदद। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सुशासन को सुनिश्चित करने में सहभागी संरचनाओं की भूमिका है, नहीं क्या बताना है, सुशासन को सुनिश्चित करने में सहभागी संस्थाओं की क्या भूमिका, आपको भूमिका बतानी है, ठीक है, 20 नंबर का। और आठवां क्वेश्चन देखोगे, चौथा, जैसे चौथा क्वेश्चन था वैसे आठवां क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित पर प्रत्येक पर लगभग 200 शब्दों में टिप्पणी करना है। जैसे का क्या है, कॉर्पोरेट शासन के सिद्धांत क्या होते हैं वो बताना है, और खा क्या है, कॉर्पोरेट शासन की सामूहिक जिम्मेदारी। ये जो कॉर्पोरेट शासन है ये बड़ा इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है, क्योंकि इससे क्वेश्चन आता ही आता है। कॉर्पोरेट शासन वाला जरूर पढ़ के जाना, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। चलिए अगला Question Paper देख लेते हैं। नेक्स्ट Question Paper देखिएगा, ये क्या है, BPAG 172। क्या है, BPAG 172। अगर आप देखें कब का Question Paper है, ये दिसंबर 2021 का Question Paper. कब का Question Paper है, ये दिसंबर 2021 का Question Paper है। देखिएगा BPAG 172 शासन मुद्दे और चुनौतियाँ, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो आप सभी लोग ना चैनल पर जाकर के जरूर वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर आओगे यहाँ पर, एक तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बाकी मैं इसकी बड़ी भी क्लास करवाने वाला हूँ। आप प्लेलिस्ट में आओगे ना तो मैं BPAG 172 की मैंने बहुत सारे चैप्टर मैंने पढ़ा रखे हैं, तो आप यहाँ पर आकर के BPAG 172 की वीडियोज को जरूर देख सकते हो, जहाँ पर मैंने बहुत सारा चैप्टर पढ़ा रखा है और आप उनकी मदद से आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। जैसे रहा BPAG 172 ये मैंने पढ़ा रखा है, रहा, यहाँ पर आकर के तैयारी कर सकते हो। चलिए हम लोग क्वेश्चन को देख लेते, देखिएगा भाग एक में क्या, देखो नोट्स में तो वही चीजें लिखी गई हैं, ठीक है। देखिएगा पहला क्वेश्चन क्या, वैश्वीकरण की अवधारणा और उसके परिप्रेक्ष्य की व्याख्या करो, ठीक है, बीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय शासन प्रणाली में गैर राज हितधारक, यह आ गया ना गैर राज हितधारक, एक बार आया था, रिपीट हो रहा क्वेश्चन ना। अब तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, वैश्वीकरण में नौकरशाही की भूमिका को प्रभावित कर किया है, टिप्पणी करना, यानी ये नौकरशाही वाला जो चैप्टर उससे आया है, वैश्वीकरण ने किस प्रकार से नौकरशाही को प्रभावित किया बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौथा क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं पर लगभग दो सौ शब्दों में क्या करनी, टिप्पणी लिखनी है, दस दस नंबर का। देखो पहला क्या है, हितधारक सिद्धांत, और खा क्या है, शासन के प्रकार, यानी का और खा दोनों लिखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भाग दो में देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन क्या है, सुशासन शब्द देखिएगा, सुशासन को प्रोत्साहित करने में मीडिया की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। ये भी क्वेश्चन रिपीट हुआ जो आया था ना कि शासन को बनाने में सोशल मीडिया, मीडिया वही उसी से रिलेटेड है, ये मीडिया वाला एक चैप्टर आता है उसी से आया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शासन में पारदर्शिता और जवाबदेही को सुनिश्चित करने की महत्वपूर्ण कार्य, यानी शासन में किस प्रकार से हम पारदर्शिता ला सकते हैं और जवाबदेही ला सकते हैं, इसके लिए कौन कौन सी कार्य विधियां बताना है, बीस नंबर का। और सातवां क्वेश्चन देखिएगा, लोक सेवा की अवधारणा को व्याख्या कीजिए तथा प्रभावी लोक सेवा वितरण को बढ़ावा देने वाले कारकों को चिन्हित कीजिए। कितने नंबर का क्वेश्चन है, ये भी बीस नंबर का क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन देखिएगा हमारा क्या है, इसमें देखिएगा क्या है, इसमें आठवां क्वेश्चन आपको टिप्पणी करने का क्या है, सतत मानव विकास ये दस नंबर का है। और इसी में खा क्या है, विकेंद्रीयकरण और स्थानीय शासन की पहल, ये भी दस नंबर का। और आठवां क्वेश्चन हो या चौथा क्वेश्चन अगर इसमें का और खा करके आता है तो आपको दोनों लिखना पड़ेगा, ये नहीं आपने एक लिख दिया और एक से काम चल गया। तो अगर आप देखेंगे इस हिसाब से मैंने आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर बता दिए हैं, लास्ट चार पांच साल के बता दिए हैं। जो जो मैंने क्वेश्चन पेपर बताया है अगर आप इनको करके जाते तो आपको मदद बहुत ज्यादा मिलेगी, ठीक है। और बाकी अगर आप हमारे चैनल पर आएंगे तो चैनल पर आने के बाद वीडियो को देख लीजिए, मैंने बहुत सारी क्लासेस पढ़वा रख, पढ़ा रखी है। अगर आप वैसे भी यूट्यूब पे आएंगे, अगर यहाँ पर भी आप सर्च करें ना BPAG 172 सर्च कीजिएगा यूट्यूब में आकर के BPAG 172 important questions, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिखोगे तो मेरी पढ़ाई हुई वीडियो काफी आ जाएंगी। जो मेरी वीडियो है देखो इस टाइप की है, देखो ये, ये रहा मेरे चैनल की वीडियो, अगर आप देखेंगे दूसरी वीडियो है, देखो शासन की अवधारणा, देखो मैंने पढ़ा रखा है, पूरा ब्लॉग पढ़ा रखा है, दूसरा चैप्टर तीसरा चैप्टर मैंने पढ़ा रखा है, मैंने चौथा चैप्टर पढ़ा रखा है, मैं कई सारे चैप्टर मैंने पढ़ा रखे हैं। आप इनको जा करके जरूर देख सकते हैं। आपको इनसे इनको देखोगे ना जो वीडियो है काफी मदद मिल सकती है, खास तौर से जो मेरे पढ़ाए हुए वीडियो है मैंने काफी इजी में पढ़ा रखा, काफी आसानी से आप इनका कर सकते हैं। बाकी चैनल पर आइए, चैनल पर आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा। चैनल यहाँ पर आइए और चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल को चेक कीजिए, आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, वहां से आप अपनी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। बल्कि इसकी एक मैराथन क्लास भी लेने वाला हूँ, तो मैं आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, आप उस व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्लास चाहिए, अगर आप कुछ पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे को जरूर बता सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मेरे से जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय।